जीवन में जो सवाल के दाइरे में नहीं है लेकिन मैं जरूर कहना चाहूंगा कि हम सचमुछ में जीवन में आनन्द की अनुभूती करनी हैं तो अपने आपको एक quality विख्षित करने का प्रयास करना चाहिए अगर उस वीधा को हम develop करेंगे तो आप हमेशा आनन्दित रहेंगे और वो है गुणों के पुजारी बनना किसी में भी हम गुण देखते हैं quality देखते हैं तो हम उसके पुजारी बनते हैं उससे उसको तो ताकत मिलती है हमें ताकत मिलती हैं हमारा स्वभाव बन जाता है कि जहां भी देखें अच्छी चीजों को अबज़र करें कैसे अच्छा है वो अबज़र करें उसको हम स्विकार करने का प्रयास करें खुद को उसमें ढालने का प्रयास करें इनोवेट करने का प्रयास करें, जोडने का प्रयास करें, अगर हम इर्शय भाव पनपने देते हैं, देखो यार यह तो मेरे से आगे हो गया, देखो उसका कुर्ता तो मेरे से भी ज़्यादा अच्छा है, देखे यार यह इसके तो परिवार में इतना अच्छा वातावन है उसको तो कोई तकलिभी भी नहीं है अगर यही kompetition मन में पड़ी रहती है तो हम दिरे धीरे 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 तिरे बहुत ही अपने आपको छोटा करते जाते हैं हम कभी बड़े नहीं बन सकते हैं हम औरों के सामर्त को औरों की विशेस्ताओं को औरों की शक्तियों को जानने समझने का सामर्त विक्सित करेंगे तो उन विशेस्ताओं को अपने में लाने का सामर्त है अपने आप विक्सित होना शुरू हो जाएगा और इसलिए मैं अपनी जिन्दगी में सफल होने के लिए आप सबसे आगरह करूँगा कि जीवन में जहाँ भी मोका मिले जो विशेस हैं, जो अच्छा है, जो सामर्तवान है उसके प्रति आपका झुकाव होना चाहिए उसको जानने का, समझने का, स्विकार करने का बहुत ही उमदा मन होना चाहिए कभी भी इरशा का भावनी होगा कभी भी हमारे मन में प्रतिशोद की भावना पैदा नहीं होगी हम एक बड़े आनंद और सुख की जिन्गी जी पाएंगे इसी एक अपेश्चा के जात मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं सबी विद्यार्जव का बिनंदन करता हूं और मैं सिख्षा विभाद का बिनंदन करता हूं कि इतना शांदार कारकम आप सब ने योजना की और आप सब जाउजवारों से मुझे मिलने का मुका मिला कुछ लोगों को लगता होगा कि मोधिय परिष्षा की चर्चा क्यों करते हैं मैं तो ठीक है टीचर ने बहुत को समझा दिया होगा आपको लाब होता है कि नहीं होता है मुझे मालूम नहीं है मेरा लाब होता है मेरा लाब यह होता है जब मैं आपके बीच में आता हूं तो मैं 50 साल छोटा हो जाता हूँ और मैं अपने आपको आपकी उमर से कुछ सीख करके ग्रोव करने की कोशिश करता हूँ यानि मैं मेरी पीडी नहीं बदलती है मैं आपके साथ जूणने के कारान हमेशा आपके मन को समझता हूँ मैं आपके आशा आकांचाओं को समझता हूँ मेरी जिन्दिकी को उसमें ढालने की कोशिश करता हूँ और इसलिए ये कारकम मुझे बढाने में काम आ रहा है मेरे सामर्दों को बढाने में काम आ रहा है और इसलिए इसलिए मैं आपके बीच आता हूँ मुझा आठ अपने को ढालने के लिए अपने को घरने के लिए खुद को कुछ सिखने के लिए आप सबने समय दिया इसलिए मैं आपका अभारी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद